ने निर्भया केस का जिक्र किया, ऐसा लगा पूरा देश उस दिन रो रहा है जिस दिन ये कांड हुआ, और उसके बाद जिस तरीके से रूल रेगुलेशन बने, कानून बने, क्या लगता है आपको बारह साल बाद क्या वो कानून आपको धरातल पर उतरते हुए दिखते हैं जब इस तरह के केसेस सामने आते हैं?
देखिए बिल्कुल आ, मुझे लगता है कि आफ्टर निर्भया केस जो वर्मा कमेटी की रिकमेंडेशंस आए, हमने C R P C, I P C, Juvenile Act and POCSO and Indian Evidence Act में बहुत सारे अमेंडमेंट करे, लेकिन उनका अगर इम्प्लीमेंटेशन, टाइम बाउंड इम्प्लीमेंटेशन और प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हुआ होता तो आज अभया जैसा अपराध नहीं होता जो अभया के साथ हुआ या और भी बहुत सारी बेटियों के साथ हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं ये फेल्योर है कानून बना देने के बाद उनको इम्प्लीमेंट करने का, तो इसी वजह से ये क्राइम हो रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि आज हम डिस्कस कर रहे हैं जब अभया के साथ ये क्राइम हुआ कि हमें फिर से कानून, कड़े कानून बनाना है और कड़ी से कड़ी सजा दिलाना है।
हम्म हम्म
कड़ी से कड़ी सजा दिलाना किसी बेटी के साथ अपराध होने के बाद का प्रोसेस है, लेकिन हमारी बेटियां कैसे सेफ और सिक्योर हों इसके लिए हम अभी क्या वर्क कर रहे हैं।
हम्म
निर्भया केस के बाद भी हमने इस पर वर्क नहीं किया, अभया के बाद भी मुझे लगता है इस पर डिस्कशन नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म
आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जो सुमोटो कॉग्निजेंस लिया और उसमें एक टास्क फोर्स गठित करा गया है, उसके बाद सी बी आई से भी स्टेटस रिपोर्ट मांगी गई है, सारी चीजें की गई हैं, लेकिन हमारी बेटियां जीवित रहें, वर्क प्लेस पर उनके साथ क्राइम ना हो, रोड चलते क्राइम ना हो, उनके साथ घरों के अंदर डोमेस्टिक वायलेंस ना हो, रिलेटिव्स के द्वारा जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनके साथ क्राइम ना हो, इसके लिए लोगों का माइंडसेट बदले, इस पर तो हम वर्क ही नहीं कर रहे हैं।
हम्म जी। हम्म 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 हम्म
तो ये आ, मतलब एक कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि लॉ एंड ऑर्डर जो है वो एक घर के अंदर तो लॉ एंड ऑर्डर का लोगों को जनरली डर नहीं होता है, वहां पर माइंडसेट काम करता है, वहां पर माइंड, तो उसमें तो हमारा फेलियर मुझे लगता है बहुत ज्यादा है और इस पर भी वर्क करने की जरूरत है।
हम्म प्रियंका जी, हाँ, हम्म बिल्कुल,
क्योंकि अगर निर्भया केस की बात करें, हम सभी ने देखा जो अपराधी जिनको फांसी की सजा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से सुनाई गई, हाई कोर्ट से सुनाई गई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने उसको अपहोल्ड रखा इसमें एस एल पी में। उसके बाद आप लोगों ने देखा होगा एक इंटरव्यू चला था, उसमें एक एक्यूज था मुकेश, उसका उसका ये मानना था कि लड़कियों की भी उतनी गलती होती है, वो छोटे कपड़े पहनती हैं, वो प्रवोक करती हैं।
हम्म हम्म जी जी जी
आप सोचिए कि जिसको फांसी की सजा दी गई उसकी अभी भी ये मानसिकता है, वो फीमेल को ही रिस्पॉन्सिबल मान रहे हैं।
हम्म हम्म
तो ये माइंडसेट क्यों नहीं अभी तक बदल पाया है, इस पर हम अभी भी work नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल प्रियंका जी, ठीक है, सीमा जी, I Welcome back to you Priyanka ji.
ji.
आप भी एक महिला हैं, मैं भी एक महिला हूं और मैं और आप उस दर्द को समझ सकते हैं जिससे वो परिवार गुजर रहा होगा। और इनसिक्योरिटीज, ये जो तमाम फीलिंग है वो आती क्यों है? सबसे बड़ी चीज़ यहाँ यही होती है कि कानून नहीं होता है। कानून का प्रावधान दिया गया, कानून बनाया गया, पॉलिटिकल पार्टी सड़कों पर उतरी, आज भी उतरी है। आपसे सवाल ये भी पूछे जा रहे हैं कि आप क्यों नहीं पहुंचे, राहुल और प्रियंका क्यों नहीं पूछे, ये सब एक तरफ। लेकिन सबसे अहम ये है कि क्या महिलाएं और उनकी इज्जत सिर्फ वोट बैंक के लिए है?
शिखा, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो पश्चिम बंगाल की घटना है ये बहुत ही विभत्स घटना है और ये महिलाओं की सुरक्षा को लेकर एक बड़ा सवाल या निशान लगाती है कि इस तरह से सरकारें नाकाम है सुरक्षा देने में, नाकाम है कंप्लेन लिखने में, नाकाम है घटना हो जाने के बाद भी उनके ऊपर पूरी तरह से जो आरोपी है उसके तरफ ऊपर कार्रवाई करने। सरकारें अपने आप को बचाने की जो लगातार कोशिश कर रही हैं उसकी मैं जितनी निंदा कर सकती हूँ उतनी निंदा करती हूँ, परंतु सवाल तो ये भी है कि कांग्रेस पार्टी जरूर जाएगी, कांग्रेस पार्टी बिल्कुल पूरी तरीके से जहां जहां भी जिस तरह की जो भी ऐसी घटनाएं होंगी कांग्रेस पार्टी का पूरा सपोर्ट रहता है और आज पहली बार नहीं है, हमेशा ही रहता है।
हम्म
अभी जांच वाकई में सी बी आई देख रही है, सारी चीजें पूरी, पूरी तरीके से चल रही हैं, तो उस पर हम बैठकर आप हम और आप बैठकर सिर्फ डिस्कस कर सकते हैं यहाँ पर। और हकीकत ये है कि जब प्रधानमंत्री जी लाल किले से भाषण देते हैं कि बेटियों की सुरक्षा होनी चाहिए, उसके लिए वो प्रतिबद्धता की बात करते हैं, तो सवाल उनसे ये भी पूछा जाना चाहिए कि जब मणिपुर में घटना होती है तो वो अपनी चुप्पी क्यों साध लेते हैं, और जब विनेश फोगाट जब पूरी तरीके से सड़कों पर घसीटी जाती है, जो अपने यौन उत्पीड़न के लिए आवाज उठाती है, वो एक सशक्त बेटी इसको सड़कों पर घसीटा जाता है।
हम्म हम्म
क्या वो क्या उस समय संसद के अंदर उन्हें ये पता नहीं था जब वो संकोल स्थापित कर रहे थे?
हम्म
उन्हें पता था कि ये क्या हो रहा है, पर उन्होंने कोई जरूरत नहीं समझी एक बार उस बच्ची को फोन करने की, उसे जानने की कि क्या गलती हुई, ऐसी क्या कौन सी बात हो गई कि उसे सड़कों पर बैठना पड़ गया।
हम्म
और सिर्फ यही नहीं, आप अंकिता भंडारी का केस देख लिया, आज भी उसकी मां को न्याय नहीं मिल पाया। क्यों? क्योंकि उसके पीछे एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी और उसके जुड़े, जुड़े हुए संगठन का हाथ है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी चुप बैठी रहती है ऐसे केसेस में, और कहीं न्याय मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। बरसों हो गए, अब तो बाईस का केस है।
हम्म
और आप लगातार ऐसे केसेस देखें, चाहे वो ब्रजभूषण को देख लीजिए, आप कुलदीप सिंह सेंगर को देख लीजिए, चिन्मयानंद पर सुना है कि जो रेप के चार्जेस हैं उनको भी हटाने का काम किया जा रहा है।
हम्म हम्म
आप जब तक राम रहीम जैसे लोगों को, जब तक आप, आप इस आशाराम जैसे लोगों को पेरोल और फरोल देते रहेंगे, और जब तक आप, आप बिल्किस बानो के रेपिस्टों को माफीनामा देते रहेंगे, तब तक आप सवाल किस पर उठाएंगे?
हम्म
आप सवाल अपने आप,
आपके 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 जवाब से ही आपके जवाब से ही मुझे राजस्थान का केस भी याद आ गया, जो कि कांग्रेस उस समय सत्ता में थी और उस समय वो इतना बड़ा कांड हुआ।
लेकिन किसी की माफी नहीं हुई थी।
और आपने भी आपने भी मैंने इसलिए आपसे पहले ही कहा मैम कि जब हम बातचीत कर रहे हैं और आज जब यहाँ पर मुद्दा महिला सुरक्षा पर आ गया है तो आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो, बहुत जरूरी है।
राजस्थान
तो मेरा सवाल आपसे ये भी है कि आप विपक्ष में हैं तो विपक्ष में आप जब तमाम मुद्दों के लिए सवाल उठाते हैं, आप संसद में आवाज उठाते हैं, आप कानून और उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए भी आवाज उठाइए ना, किसने रोका?
नहीं नहीं शिखा जी, माफी नहीं दी गई है उसमें किसी को।
आप कलकत्ता आपको अब तक पहुंच जाना चाहिए था, आप पहुंच करके करती ना वहां पर विरोध। प्रियंका कहती है कि मैं बेटी हूं, कर सकती हूँ, बेटी का सवाल है, पहुंचना चाहिए था।
आप बिल्कुल सही कह रही हैं, पर अगर वहां पर न्याय नहीं मिलेगा तो वहां भी जाएंगे हम। ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहां न्याय मिलेगा।
न्याय नहीं मिल रहा है मैम, और बचा क्या है प्रियंका जी, बचा क्या है इस पूरे मामले में, बचा क्या है?
कोर्ट पे
ममता बनर्जी खुद की सरकार खुद धरने प्रदर्शन पर बैठ गई, सारे सबूत मिटा दिए गए, कुछ बचा ही नहीं है। अब तो सी बी आई के पास है।
हम पूरी देखिए।
उल्टा ममता बनर्जी कह रही है सी बी आई ने अभी तक कुछ किया क्यों नहीं। उससे पहले वो सब कुछ भूल गई कि उन्होंने उसके परिवार को, जो वो बेटी है उसके परिवार को कहती है कि आत्महत्या कर लिया आपकी बेटी ने। वो डॉक्टरेट पढ़ करके जो डॉक्टर बन चुकी है वो आत्महत्या करके बैठी हुई है, ये तमाम बातें कही जाती है। रुचिका जी हमारे साथ जुड़ गई है, प्रियंका जी आपका जवाब ले लेते हैं। रुचिका जी, प्रियंका जी ने सवाल पूछा है कि जब बी जे पी में और बी जे पी पार्टी जहां पर रही है, जो बी जे पी शासित राज्य है, वहां पर इतनी घटनाएं हुई तो बी जे पी चुप्पी साधे बैठी है। आज जब बात मध्य प्रदेश की हो रही, माफ कीजिएगा वेस्ट बंगाल की हो रही है, तो फिर आप लोग की तरफ से बोला जा रहा है क्योंकि ममता बनर्जी सरकार में है।
वंदे मातरम, मेरी सबको राम राम। शिखा जी देखिए, शुरुआत में ही आपने ये कहा कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो यहाँ पर राजनीति कर रही हैं, और हमारी जो को पैनलिस्ट हैं कांग्रेस से, उन्होंने शुरुआत ही जो करी वो राजनीति करने के साथ करी। अगर राजनीति ना करनी होती तो थोड़ी संवेदना उस बच्ची के साथ, उन सभी बच्चों के साथ जिनके साथ दुष्कर्म हो रहा है, चाहे वो किसी भी प्रदेश में हो रहा हो, उनके साथ संवेदना थोड़ी बहुत प्रियंका जी को रखनी चाहिए थी। हमारी को पैनलिस्ट है, महिला है, और हम यहाँ पर महिला पैनलिस्ट यहाँ पर बैठे हैं। हम उस दर्द को महसूस कर सकते हैं कि जब हम या हमारे घर की जब बच्चियां घर से बाहर निकल के जाती हैं तो क्या घर में जो पीछे माँ बाप है, क्या वो डरे रहते हैं, वो सहमे रहते हैं कि हमारी बच्चियां घर वापस सही सलामत आ जाएंगी या नहीं आ जाएंगी। कोलकाता जैसी जगह में जहां पर महिला मुख्यमंत्री है, और महिला मुख्यमंत्री वो मुख्यमंत्री जिनके बारे में ये शोर है, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो महिलाओं को बहुत एम्पावर करती हैं, सबसे ज्यादा महिलाओं को सपोर्ट करती हैं, उनके शासन में एक बलात्कार होता है, विभत्स बलात्कार होता है, और उसको किस तरीके से कवर अप करने की कोशिश की जाती है। सुबह सुबह उन माँ बाप ने जिन्होंने एक अपनी डॉक्टर बच्ची को, जो रेजिडेंट डॉक्टर थी, जिसने इकतीस साल इतनी पढ़ाई लिखाई करने के बाद डॉक्टर बनाया अपने आप को, वो रात को साढ़े ग्यारह बजे अपने माँ बाप से बात करती है और सुबह उनको एक कॉल आता है जिसमें कहा जाता है कि उनकी बच्ची ने खुदकुशी कर ली है।